आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ सबसे पहले हम पहला हल करते हैं इसको हम कुणनखंड बिधी से करेंगे इसको बढ़ घटा में 12X अब हम दूसरा वाला देखते है पाई का वर्ग घटा में 35Y, जवा में 156 बराबर है 0 इसको अगर हम हल करते हैं, तो ये गुनंखंड विदी से हल नहीं हुआ जा सकता इसको हम D से करेंगे, D होता है B का वर्ग घटा में 4AC B कितना हमें गिवन है, ये B है, B कितना है, माइनस 35 35 का वर्ग घटा में 4 बराबर, A कितना है 1, और C कितना है 156 ये आ गया 35 का वर्ग होता है 1225, और इन दों को गुणा करके आया 624 अब हम इसने घटा करेंगे, तो आएगा 601 हमने इसके 2 रूट निकाल लिए, घटा B, जमा, घटा, रूट, D, बटा में 2A हमने इससे 2 आ जाएंगे इसके उत्तर हमारे, एक तो आ जाएगा 35 घटा में वर्ग 601 बराबर, A कितना है 2 और दूसरा आ जाएगा हमारा यहाँ पर घटा का निशान है, यहाँ पर भी घटा है तो घटा कटा कट गए दूसरा आ जाएगा मारा 35 यहाँ पहला यहाँ दूसरा 35 जमा में वर्ग 601 बराबर है, बटा में 2 इसका अगर हम इनको हल करेंगे तो इनको हल करने के बाद आ रहा है 5.242 और इसका अगर हम देखें, हमारा वाई कितना है तो 5.242 और दूसरा 29.758 अगर हम दोनों को देखें, अगर हम 12 से देखें तो 12 बड़ा है, इससे लगन इससे छोटा है अगर हम साथ से देखें, तो साथ में इससे बड़ा इससे छोटा है अब हम 5 से देखें यहाँ से, तो यह 12 छोटा है, हम मतलब संबंध स्थापेथ नहीं किया जा सकता क्यों नहीं किया जा सकता इसलिए नहीं किया जा सकता तो कि यहाँ पर 12 है 12 से यह 5 तो बड़ा है पर यह 39 छोटा है अब हम अगर 7 से देखें तो 7 से भी यह 5 तो बड़ा है पर यह 39 छोटा है अब अगर हम यहाँ से देखेंगे 5 से तो यह इन दोनों से छोटा है, लेकिन यह 29 इन दोनों से बड़ा है, इसका मितलब 29 यहां से बड़ा है, और यह 12 इससे बड़ा है, तो संबंद स्था पिर नहीं किया ला सकता, तो चारों विखल गल्लात है, धन्यवार है।